नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं kanishk हाजिर हूं आपके सामने एक नई जानकारी लेकर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पूरे राजस्थान के एकमात्र जयंती माता मंदिर की और जानेंगे इस मंदिर का इतिहास और आखिर कैसे इस पहाड़ पर यह जयंती माता का मंदिर आया। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यह वीडियो हमने दो पार्ट में बनाया है। पहला पार्ट जयंती माता मंदिर पर आधारित होगा और दूसरा पार्ट खंडार किले के इतिहास और रहस्यों पर। अगले पार्ट को देखने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है ताकि इस तरह की जानकारियां आपको हमेशा मिलती रहे। और इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपको ऐसी बातें पता चलेगी जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। अब चलिए चलते हैं खंडार की ऐतिहासिक यात्रा पर। बात उस समय की है जब पांडव कौरवों से द्युत क्रीड़ा या चौसर के खेल में हार गए और उन्हें बारह वर्ष का वनवास और एक वर्ष का अज्ञातवास मिला। इस वनवास का उल्लेख महाभारत के वन पर्व और अज्ञातवास का उल्लेख महाभारत के विराट पर्व में मिलता है। पांडवों ने अपने बारह वर्ष के वनवास के कुछ वर्ष राजस्थान में भी बिताए, जिसके कई साक्ष्य मिलते हैं। सबसे पहला साक्ष्य डूंगरपुर के छापी गांव में मिलता है, जहां पर एक शिवालय भी स्थित है, जिसके लिए ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर पांडवों ने शिव को प्रसन्न करने के लिए यज्ञ किया और जहां उन्होंने यज्ञ किया वहां की यज्ञ वेदी भी उपस्थित है, जिसे पांडव धूनी के नाम से जाना जाता है। इसके बाद दूसरा साक्ष्य मिलता है माउंट आबू में, जहां पर भी एक गुफा में पांडवों ने अपना कुछ समय बिताया। उस गुफा को पांडव गुफा के नाम से जाना जाता है। शिव के बहुत बड़े भक्त होने के कारण इन्होंने यहाँ भी शिवालय की स्थापना की, लेकिन यहाँ पर इन्होंने शिवालय की स्थापना छोटे-छोटे गोल पत्थरों के रूप में की, जो कि आपके स्क्रीन के सामने दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद जब वनवास का अंतिम काल चल रहा था तो पांडवों को अज्ञातवास काटने के लिए भी स्थान ढूंढना था। इसके बाद वे अरावली श्रृंखला के सहारे चलते चलते मत्स्य प्रदेश में आ गए। अब आइए जानते हैं मत्स्य प्रदेश के विस्तार के बारे में। मत्स्य प्रदेश का विस्तार हेमचंद चतुर्वेदी ने अपनी किताब the political history of India में बताया गया है कि मत्स्य प्रदेश चंबल के उत्तर में अरावली की पहाड़ियों में स्थित है। इसके बाद जी एच ओझा ने अपनी किताब राजपूताना का इतिहास भाग एक में बताया है कि पश्चिमी मत्स्य प्रदेश चंबल के उत्तर में अरावली की पहाड़ियों तक फैला हुआ है। इन सभी साक्ष्यों से यह सिद्ध होता है कि यह प्रदेश, जिसमें खंडार का क्षेत्र भी शामिल है, प्राचीन काल में मत्स्य प्रदेश का भाग था। पांडवों ने अपना ज्यादातर समय चंबल नदी के किनारे बिताया। महाभारत में इसे चर्मण्यवती नदी कहा गया है।
इसको लेकर महाभारत में एक कथा का भी उल्लेख है कि जब पांडव इस क्षेत्र में रह रहे थे तो द्रौपदी इस नदी में स्नान करने गई तो इस नदी ने प्रकट होकर द्रौपदी के चीर हरण का मजाक उड़ाया। द्रौपदी ने गुस्सा होकर इस नदी को श्राप दिया कि जो भी व्यक्ति इस नदी का पानी पिएगा, वह प्रतिशोध की ऐसी प्यास से भर जाएगा जो कभी बुझने वाली नहीं होगी। ऐसी मान्यता है कि इस कारण ही यह क्षेत्र दस्यु या डकैतों से प्रभावित रहा। अब आइए जानते हैं इसके क्या क्या प्रमाण हमें इस क्षेत्र में मिलते हैं। सबसे पहला साक्ष्य चातल नदी के किनारे सवाई माधोपुर और बूंदी की सीमा पर स्थित कमलेश्वर महादेव का मंदिर है। आपको हमने इससे पहले ये जरूर बताया है कि पांडव शिव के बहुत बड़े भक्त थे और इस मंदिर को भी पांडवकालीन मंदिर ही माना जाता है। इसका निर्माण बड़ी-बड़ी चट्टानों से किया गया है और इसकी खास बात यह है कि इसके निर्माण में किसी भी प्रकार का चूना या सीमेंट जैसी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं हुआ है और इसका निर्माण पत्थरों के लॉक सिस्टम से हुआ है। इस तरह के लॉक सिस्टम जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस तरह की भवन निर्माण पद्धति बहुत प्राचीन मंदिरों के निर्माण में काम में ली गई, जिससे यह भी सिद्ध होता है कि यह मंदिर बहुत प्राचीन है और यहाँ पत्थरों पर ज़्यादा पॉलिशिंग भी नहीं है और चट्टानों पर बने चित्र यह दिखाते हैं कि यह मंदिर बहुत प्राचीन है। जैसा कि हमने माउंट आबू के पांडव गुफा में देखा कि पांडव शिव के बहुत बड़े भक्त थे, उन्होंने शिव की आराधना और तपस्या की, इसलिए यहाँ भी कमलेश्वर महादेव का निर्माण पांडवों ने किया। पांडवों ने यहाँ भी शिव की आराधना और तपस्या की। इसके बाद खंडार के पास ही चंबल नदी के किनारे बोहना नाम के गांव में एक पत्थर का कुआं और कुछ अवशेष मिलते हैं। ऐसा माना जाता है कि ये पांडवकालीन हैं। इन सभी कड़ियों को जोड़ने के बाद अब हम आते हैं अपने मूल भाग पर। जिस प्रकार प्रत्येक वंश की कुलदेवी होती है, उसी प्रकार हमारे पुराने प्राचीन शास्त्रों के आधार पर पांडव और कौरवों की भी कुलदेवी थी, जिनका नाम था जयंती माता। जयंती शब्द का अर्थ है विजय को दिलाने वाली देवी। जी हाँ, वही जयंती माता जिनका उल्लेख दुर्गा सप्तशती के एक श्लोक में है, जिसमें दुर्गा माता के विभिन्न नामों का वर्णन किया गया है। वह श्लोक इस प्रकार है: जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी, दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। इसमें भी जयंती माता को माता दुर्गा का रूप और विजय को दिलाने वाली देवी के रूप में बताया गया है। कौरव और पांडव इस देवी को कुलदेवी के रूप में मानते थे, जिसके कई साक्ष्य पूरे भारत में हमें मिलते हैं। हिमाचल के कांगड़ा में सात की पहाड़ी पर एक जयंती माता का मंदिर बना हुआ है, जिन्हें कौरव पांडवों की कुलदेवी माना जाता है। यहाँ दिव्यास्त्र पाने के लिए अर्जुन ने तपस्या भी की थी। इसके बाद दूसरा प्रमाण हस्तिनापुर, जिसे आज मेरठ के रूप में जाना जाता है, वहाँ मिलता है। वहाँ पर पांडव टीले पर भी जयंती माता का मंदिर है। जब मेरठ में हस्तिनापुर नगरी की खुदाई की जा रही थी तो वहाँ पर भी माँ जयंती की पिंडी निकली।
उत्तर प्रदेश के पुरातत्व विभाग ने भी इस चीज़ की पुष्टि की है कि ये पांडवों की कुल देवी जयंती माता है। तीसरा साक्ष्य हमें मिलता है मध्य प्रदेश के खंडवा में जयंती माता के मंदिर के रूप में, जिसे भी पांडवों की कुलदेवी के रूप में जाना जाता है। चौथा साक्ष्य हमें मिलता है हरियाणा के जींद जिले के पास जैतापुर नाम के स्थान पर, जहां पर भी जयंती माता का मंदिर है। जयंती माता को विजय की देवी के नाम से जाना जाता है, इस कारण इस क्षेत्र को भी जैतापुर नाम से जाना गया। इसके बाद जब पांडवों को वनवास मिला और उन्होंने अपना कुछ समय राजस्थान में बिताया, तो राजस्थान में भी जयंती माता का एकमात्र मंदिर सवाईमाधोपुर जिले से 40 किलोमीटर दूर खंडार कस्बे में मिलता है। पूरे राजस्थान में जयंती माता का एकमात्र मंदिर यहीं स्थित है। इसका अनुमान हम इस बात से लगा सकते हैं कि पांडवों ने अपने वनवास का अंतिम समय इस क्षेत्र में बिताया। इसके बाद उन्हें अज्ञातवास काटना था और अज्ञातवास के बाद कौरवों से राज्य के लिए संघर्ष करना था। तो इस समय में पांडवों ने अपने विजय को दिलाने वाली कुल देवी को याद तो अवश्य किया होगा, इसलिए इन्होंने खंडार की सबसे ऊंची पहाड़ी के सबसे ऊंचे शिखर के सबसे बड़े शिलाखंड पर, विंध्याचल और अरावली की संधि स्थली पर, जिसे पारिपात्र भी कहा गया है, अपनी कुलदेवी जयंती माता की स्थापना की। इस जयंती माता मंदिर में किसी मूर्ति की अपेक्षा माता का चित्र पत्थर पर उकेरा गया है, न कि पत्थर को काटकर मूर्ति के रूप में बनाया गया है, जो कि इसकी प्राचीनता स्वयं ही सिद्ध करता है। कई वर्षों बाद जब मत्स्य राज्य का पतन हुआ और इस खंडार क्षेत्र में लोधावंशी राजपूतों की सत्ता स्थापित हुई, तो लोधावंशी राजपूतों ने भी जयंती माता को अपनी आराध्य देवी माना और या तो इस मंदिर का पुनर्निर्माण कराया या फिर इसकी मरम्मत कराई। हमने खंडार स्थित जयंती माता मंदिर के बारे में जयंती माता मंदिर के पुजारी भरत जी द्विवेदी से बात की। उन्होंने इस बारे में यह कहा।
जयंती माता जो जयंती नाम है वो दुर्गा सप्तशती में अर्गला स्तोत्र में पहले श्लोक में है, ओम जयंती मंगला काली। तो जयंती देवी विजयशालिनी, विजय दिलाने वाली देवी है। जो भी विजय की कामना चाहता है, विजय की इच्छा रखता है, विजय की भावना रखता है, वो माँ जयंती को पूजे। पांडवों ने भी विजय की कामना से ही माँ जयंती को पूजा अर्चना की है। भारत में अलग अलग राज्यों से यहाँ अपने मुरादों के लिए अभी अपने विजय चाहने वाले यात्री यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर हर वर्ष भाद्र पक्ष शुक्ला अष्टमी को राधा अष्टमी जिसे बोलते हैं, उस पर माता का विशाल मेला लगता है।
प्रशासन के द्वारा यहाँ पर आने वाले श्रद्धालुओं के लिए सारी व्यवस्थाएं की जाती है। इसमें हमारी जिंद बाबा सेवा समिति, माता जयंती भक्त मंडल, इनके द्वारा आने वाले श्रद्धालुओं को प्रसाद वितरण किया जाता है और आने वाले श्रद्धालुओं का पूरा मंदिर से संबंधित कार्य को किया जाता है।
यहाँ पर आने वाले श्रद्धालुओं को किसी भी तरीके की कोई भी जानकारी चाहिए तो इस पर जो स्क्रीन पर नंबर लिखे हुए हैं उन व्यक्ति से संपर्क करके, उस मोबाइल पर बात करके और किसी भी तरीके की कोई भी जानकारी चाहिए माता रानी के दरबार के लिए आपको जब भी चाहिए आपको चौबीस घंटे उपलब्ध मिलेंगे।
अब आइए जानते हैं इस मंदिर के वास्तु के बारे में। वास्तु की दृष्टि से भी यह मंदिर अपनी प्राचीनता सिद्ध करता है। इस प्रकार के निर्माण साधारणतः पहली शताब्दी से छठी शताब्दी के मध्य देखे गए हैं, जिसके प्रमाण हम आपको खंडार के किले के वीडियो में ज़रूर देंगे। इसके स्तंभ विशाल शिलाखंड से बने हुए हैं। ये शिलाखंड स्थानीय ही हैं। इसका निर्माण भी पत्थरों के लॉक सिस्टम पद्धति से बना हुआ है, जिस प्रकार का निर्माण हमने कमलेश्वर महादेव में देखा है। गर्भगृह की छत भी बड़े बड़े पत्थरों को जोड़कर बनाई गई है। गर्भगृह आकार में छोटा और छत की ऊंचाई भी कम है और छत पर बना कमल का फूल, जिससे यह भी पता चलता है कि यह मंदिर बहुत प्राचीन है। इस मंदिर को कई लोग बगड़ावत भारत में उल्लेखित रानी जयमती की कहानी से भी जोड़ते हैं, लेकिन इसके पर्याप्त साक्ष्य उपलब्ध नहीं है। जयंती माता के मंदिर पर दूर दूर से श्रद्धालु माता के दर्शन के लिए आते हैं। हर वर्ष जयंती माता का मेला भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को, जिसे राधाष्टमी भी कहा जाता है, जहां हजारों की संख्या में लोग माता के दर्शन के लिए आते हैं। तो दोस्तों, ये थी खंडार किले में स्थित माता जयंती के मंदिर के इतिहास की जानकारी। अब इस वीडियो का दूसरा भाग होगा खंडार किले के इतिहास के बारे में, जिसके लिए हमने खंडार किले के ऐसे साक्ष्य इकट्ठा किए हैं जिसके बारे में आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा। उस वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको ये वीडियो सबसे पहले मिल सके। यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें। यदि आपका कोई सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय राजस्थान, जय भारत।